नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम एक ऐसी पॉपुलर ब्रांड के एफिशिएंट waterproofing admixture के बारे में बात करेंगे। ये admixture वैसे तो सीमेंट mortar या फिर सीमेंट concrete में मिक्स किया जाता है आरसीसी में से वाटर लीकेज को रोकने के लिए। तो ये कंपनी है सिक्का और ये प्रोडक्ट जिसके बारे में हम डिटेल में बात करने वाले हैं वो है SikaCim. It is a liquid integral waterproofing concrete and mortar admixture. तो अगर आप इस प्रोडक्ट के बारे में डिटेल में जानना चाहते हो या फिर ये जानना चाहते हो कि एक waterproof सीमेंट या फिर I mean cement mortar या फिर सीमेंट concrete किस तरह से बनाया जाता है, तो इस वीडियो को पूरा देखें और मेरी चैनल civil engineering Forum को सब्सक्राइब जरूर करें। और हाँ दोस्तों, अगर आप ये प्रोडक्ट ऑनलाइन खरीदना चाहते हो तो मैंने डिस्काउंट के साथ इसकी लिंक जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दी है, तो वहाँ जा करके इस लिंक पर डायरेक्टली क्लिक करके आप क्या है कि इसे परचेज कर सकते हैं। पर इसे परचेज करने से पहले आप इसकी पूरी सभी डिटेल्स देख लीजिए। ये वीडियो पूरा देखना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। एंड यस, इस वीडियो को हम एकदम शॉर्ट और टू the point ही रखेंगे ताकि आपका टाइम जो है वो वेस्ट ना हो। तो ये SikaCim के बेसिक यूज़ के बारे में अगर हम बात करें तो ये क्या है कि एक लिक्विड अवेलेबल है मार्केट में, admixture जिसे हम बोलते हैं, जो कि सीमेंट mortar या फिर सीमेंट concrete में ऐड किया जाता है उसे waterproof करने के लिए। बेसिक फंक्शन है इसका waterproofing. Cement concrete RCC में से वाटर सीपेज को रोकना जो है वो इसका मेन फंक्शन है। तो जब आप ये SikaCim को सीमेंट concrete या फिर सीमेंट mortar में ऐड करते हो तो ये क्या है कि इसका एक पार्ट, इसका एक मिक्सचर बन जाता है। अल्टीमेटली क्या है कि हमारा ये मिक्सचर waterproof बन जाता है जैसे ये सॉलिड होता है, हार्ड होता है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप इस सीमेंट concrete को यानी कि admixture वाले सीमेंट concrete को वाटर सरफेस पे अगर एक्सपोज भी करते हो तब भी ये क्या है कि एक स्पॉन्ज की तरह ये वाटर को एब्जॉर्ब नहीं करेगा। इससे आपका स्ट्रक्चर जो है वो एकदम स्ट्रॉन्ग एंड इंटैक्ट रहेगा। इसके डिटेल्ड यूजेस के बारे में अगर हम बात करें तो ये ज़्यादातर क्या है कि सीमेंट concrete में यूज़ किया जाता है, लाइक स्लोप्ड या फिर flat roof slabs, beams, columns and even ये internal और external plastering अगर हम करते हैं हमारे घर का तो वहाँ पे भी इसे अप्लाई कर सकते हैं विद सीमेंट mortar. फिर इसे रिपेयर या फिर रिनोवेशन में भी अप्लाई किया जा सकता है। फिर हम इस सीमेंट के सभी फीचर्स के बारे में डिटेल में बात करेंगे, इसे कहाँ पे अप्लाई किया जा सकता है। तो इसमें सबसे पहला है versatility. You can use SikaCim with all types of cement, concrete and mortar. मतलब कि किसी भी टाइप के construction प्रोजेक्ट में ये अप्लाई किया जा सकता है। ये एक वर्सेटाइल प्रोडक्ट है। फिर नंबर टू पे है सेविंग्स। इसका और एक खास फीचर ये है कि जब आप इसे सीमेंट mortar के साथ मिक्स करके इसे plaster करते हो तो ये क्या है कि फिर से रिबाउंड होकर के नीचे नहीं गिर जाता। ये सीमेंट mortar की एडहेसिव प्रॉपर्टी बढ़ा देता है। ये क्या है कि इसमें वेस्ट कम होने देता है। And this is the reason ultimately we save the material. Then number three पे है इकोनॉमिकल। वैसा तो यह केमिकल बहुत सस्ता है, पर फिर भी अगर आप पूरा construction प्रोजेक्ट का कॉस्ट निकालो तो ये क्या है कि नेग्लिजिबल हो जाएगा, क्योंकि पूरे सीमेंट concrete में या फिर सीमेंट mortar में आपको बहुत कम नेग्लिजिबल अमाउंट ऑफ केमिकल चाहिए होगा मिक्स करने के लिए। इसी में आपको रिजल्ट मिल जाएगा। नंबर फोर पे है एनहेंस्ड परफॉर्मेंस।
अपार्ट फ्रॉम waterproofing, देखिए हम waterproofing को साइड में रख देते हैं, तो इसके अलावा इसकी और एक प्रॉपर्टी है, ये वाटर रिड्यूसर का काम करता है। सीमेंट concrete में क्या है कि ज़्यादा अगर वर्केबिलिटी हमें चाहिए, अगर आसानी से सीमेंट concrete को फिनिश करना है, इसके ऊपर काम करना है फ्रेश concrete पे, तो हम क्या है कि ज़्यादातर इसमें वाटर मिक्स कर देते हैं। पानी मिक्स करने से क्या है कि इसमें वॉइड्स बन जाते हैं, इसकी वर्केबिलिटी तो बढ़ी जाती है, पर इसके साथ साथ इसकी स्ट्रेंथ कम हो जाती है, इसमें वॉइड्स बढ़ जाते हैं, क्योंकि इसकी मिक्स डिज़ाइन में जितना वाटर मिक्स किया गया है उससे ज़्यादा हम वाटर मिक्स कर रहे हैं टू गेट दी वर्केबिलिटी। पर अगर हम इस केमिकल को, इस admixture को मिक्स करते हैं SikaCim को इन सीमेंट concrete, तो ये क्या है कि विदाउट एडिंग वाटर हमें वर्केबिलिटी प्रोवाइड करेगा। आप आसानी से इसको फिनिश कर पाओगे without reduction in the strength. फिर इसमें श्रिंकेज नहीं होता, यानी कि श्रिंकेज क्रैक्स नहीं पड़ती। आपने कई बार अगर टेक्निकल पर्सन है आप, तो आपने देखा होगा कि जैसे ही slab कास्ट हो जाता है तो ये वेरी हाई सनलाइट या फिर एक्सपोज्ड, uh, एनवायरमेंटल कंडीशंस की वजह से क्या है कि, uh, सरफेस पे क्रैक्स नज़र आती है। तो ये क्रैक्स जो है वो मतलब श्रिंकेज की वजह से होता है, ये जो slab का वॉल्यूम जो है वो मतलब श्रिंक हो जाता है। और इस केस में अगर आप ये केमिकल मिक्स करते हो, ये admixture मिक्स करते हो, तो ये क्या है कि ये श्रिंकेज प्रिवेंट हो जाएगा। Then number five पे है ड्यूरेबिलिटी। तो देखिए दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया, इसमें अगर आप ये केमिकल मिक्स करते हो तो बीच में वॉइड्स नहीं रहेंगे, श्रिंकेज की क्रैक्स नहीं पड़ेगी, ये waterproof बनेगा और अल्टीमेटली क्या है कि हमारे स्ट्रक्चर की स्ट्रेंथ भी बढ़ेगी। तो due to all this properties हमारा स्ट्रक्चर जो है वो ज़्यादातर खराब होता है due to water leakages. Water leakage की वजह से ही इसकी लाइफ जो है वो कम होती है। पर अगर आप ये admixture SikaCim यूज़ करते हैं तो इसमें वाटर लीकेजेस के चांस बहुत बहुत कम हो जाते हैं और इसकी लाइफ, इसकी ड्यूरेबिलिटी जो है वो काफ़ी हद तक बढ़ जाती है। Then number six पे है स्ट्रक्चरल सेफ्टी। तो ये केमिकल इस तरह से बनाया गया है कि इसमें पूरी तरह से वो क्लोराइड्स को एलिमिनेट किया गया, इसे ऐड नहीं किया गया। क्लोराइड्स क्या है कि हमारे स्ट्रक्चर में स्टील रेइंफोर्समेंट जो हम यूज़ करते हैं इसको रस्ट कर देता है, इसमें जंग लग जाती है। पर अगर आप ये SikaCim admixture यूज़ करते हैं तो इसमें क्या है कि ये जंग लगने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं और हमारे स्ट्रक्चर की सेफ्टी जो है काफ़ी हद तक बढ़ जाती है। अल्टीमेटली इससे भी मतलब हमारे स्ट्रक्चर की ड्यूरेबिलिटी बढ़ेगी। नंबर सेवन is convenience. ये प्रोडक्ट जो है वो मतलब आपको बहुत सारे मतलब पैकेजिंग ऑप्शंस में मिल जाता है, यानी कि इसमें बहुत सारी पैक साइजेस अवेलेबल है, तो making it suitable for small scale to large scale projects. And number eight पे है बेटर फिनिश। अगर आप ये केमिकल यूज़ करते हो इस सीमेंट concrete या फिर mortar में तो आपको बेहतरीन फिनिश मिल जाएगी एंड अल्टीमेटली आपको एक बढ़िया एस्थेटिक्स देखने को मिल जाएगा, आपका स्ट्रक्चर बाहर से बहुत अच्छा लगेगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे how to use. इस प्रोडक्ट को हम किस तरह से अप्लाई कर सकते हैं, एज पर द नॉर्म्स हमें ये किस तरह से अप्लाई करना चाहिए, इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। तो यहाँ पे नंबर वन पे है, फर्स्ट स्टेप है मिक्सिंग। तो इसमें आपको concrete या फिर सीमेंट mortar का एक मतलब ड्राई मिक्सचर बनाना है और इसमें क्या है कि as per the mix design आपको जितना भी वाटर ऐड करने के लिए बताया है वो उसका क्या है कि आपको 50 से लेकर के 70% तक वाटर ऐड कर देना है। 50 टू 70% तक का वाटर हमें ऐड कर देना है, बाकी का मतलब थोड़ा सा बाकी रखना है हमें।
ठीक से इस मिक्सचर को मिक्स करना है अनटिल it is moist. और नेक्स्ट स्टेप में हमें यह करना है कि जितना भी पानी बचा है उसमें हमें क्या है कि ये SikaCim को मिक्स करना है। अगर आप 50 केजी की सीमेंट बैग पूरी यूज़ कर रहे हो तो वहाँ पे आपको 100 ग्राम केमिकल ही यूज़ करना है। तो जितना भी पानी आपने ऐड नहीं किया उस पानी में ये केमिकल को ऐड कर देना है। रिमेंबर 50 केजी की एक बैग पूरी बैग के लिए 100 ग्राम केमिकल। इसे 0.2% by weight of cement भी बोल सकते हो। फिर इजीली आप इस केमिकल और वाटर के मिक्सचर को फिर से हमारे सीमेंट mortar या फिर concrete में मिक्स करके इसे आसानी से अप्लाई कर सकते हो। इसकी वर्केबिलिटी भी बढ़ जाएगी, ठीक से फिनिशिंग कर पाओगे। एंड नॉर्मल क्योरिंग प्रोसीजर ये आपको फॉलो करनी है। जैसे ही आप नॉर्मल concrete बनाते हो वैसे ही आपको ये अप्लाई करना है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरा ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा। और अगर आप इस प्रोडक्ट को ऑनलाइन खरीदना चाहते हो तो इसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी ऐड कर दी है, तो वहां जा करके आप इसको डिस्काउंट के साथ परचेज कर सकते हो। आज के लिए सिर्फ इतना ही। Thank you for watching.